हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Rawat Choudhary आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yash Homeopathic Centre Jodhpur में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फिग्स यानी अंजीर के बारे में। अगर आप अंजीर खाने की सोच रहे हैं, अगर आप जानना चाहते हैं अंजीर के क्या फ़ायदे हैं, अंजीर के क्या तासीर है, किसको अंजीर नहीं खाने चाहिए, अंजीर को खाने का सही तरीका क्या है और किस किस के लिए अंजीर कौन कौन सी बीमारियों के अंदर फ़ायदेमंद है, एंड विशेष करके पुरुष जो हैं अगर उनको लग रहा है कि उनके शरीर में शारीरिक कमजोरी है, मानसिक रूप से कमजोरी आ रही है, सेक्सुअल वीकनेस आ रही है, तो अंजीर तो उनके लिए एक तरह का वरदान है। तो इस वीडियो में हम लोग चलिए अंजीर के बारे में बात करते हैं कि इसका सही तरीका क्या है। फ्रेंड्स, इनफैक्ट आज के समय में ज़्यादातर पुरुष हैं उनमें फिजिकल, मेंटल या सेक्सुअल वीकनेस देखने को मिल रही है। बहुत से लोगों के अंदर हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, काफ़ी लोगों में डायबिटीज़ या मोटापा देखने को मिल रहा है और कैंसर जैसी बीमारियां भी अपने पैर पसार रही है। इन सारी बीमारियों के अंदर आपके लिए अंजीर बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है। सबसे पहले हम इसकी तासीर को समझ लेते हैं। तासीर को अगर हम समझ लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि अंजीर आपको कब खाना है और कब नहीं खाना है। अंजीर की तासीर की हम बात करें तो अंजीर की तासीर गर्म होती है और जब इसकी तासीर गर्म है तो आप समझ सकते हैं इसको खाने का सबसे अच्छा जो समय है वो सर्दियों का समय है, क्योंकि सर्दियों में हमें गर्म तासीर की चीज़ें खानी होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको गर्मियों में नहीं खा सकते, आप इसको गर्मियों में भी खा सकते हैं। गर्मियों में इसका फ़ायदा उठाने के लिए आपको रात को अंजीर को एक गिलास पानी या एक कटोरी पानी में भिगो देना चाहिए और इसको आप सुबह खा सकते हैं, तो आपको वही फ़ायदे गर्मियों में मिल जाएंगे। और रात भर जब अंजीर भिगी हुई रहेगी तो इसकी तासीर गर्म से जो है ठंडी तासीर हो जाएगी और ये आपके पेट के अंदर भी गर्मी नहीं करेगा, यानी आप इसको गर्मियों में भी इस तरह से खा सकते हैं। अब हम बात करें इसके न्यूट्रिएंट्स की या इसके पोषक तत्व कौन-कौन से हैं जिसके कारण इसमें इतने सारे फायदे हैं। पोषक तत्वों के अंजीर में हम बात करें तो इसमें प्रोटीन है, कैल्शियम है, पोटासियम है, आयरन है, मैग्नीशियम है, जिंक है, फाइबर्स है, एंटीऑक्सीडेंट्स है, ओमेगा थ्री है, ओमेगा सिक्स है। तो आप देख सकते हैं कि ये न्यूट्रिएंट से भरपूर है। फ्रेंड्स, ऐसे तो अंजीर सभी के लिए फायदेमंद है, लेकिन हमने वीडियो के शुरू में बात की कि पुरुषों के लिए तो अंजीर वरदान है। अगर वो पुरुष जिनको अपने शरीर में मर्दाना ताकत की कमी महसूस हो रही है, शारीरिक रूप से अपने आप को कमजोर पा रहे हैं, तो उनके लिए अंजीर बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि स्टडीज कहती है कि अंजीर के अंदर विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो मेल्स के अंदर उनकी एनर्जी को बढ़ाते हैं, उनके स्टेमिना को बढ़ाएंगे। तो अगर आपको लग रहा है कि शारीरिक रूप से आप हमेशा थके थके महसूस कर रहे हैं, कमजोर महसूस कर रहे हैं, बॉडी में एनर्जी नहीं फील हो रही है, आपको अपनी नसों में कमजोरी सी महसूस हो रही है, आपको अंजीर जरूर खाना है क्योंकि आपको एनर्जी और स्टेमिना देने वाला है। नेक्स्ट हम बात करें तो वो लोग जिनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी नपुंसकता की प्रॉब्लम है, स्टडीज कहती है कि अंजीर उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है क्योंकि ये मेल्स के अंदर इरेक्शन को बढ़ाता है, उनकी परफॉर्मेंस को बढ़ाता है। वो पुरुष जिनको शीघ्र पतन यानी पीएमई की प्रॉब्लम है उसको भी दूर करने में मदद करता है। अंजीर मैग्नीशियम और जिंक का भी बहुत अच्छा सोर्स है और आप जानते हैं कि मैग्नीशियम और जिंक मेल्स के अंदर स्पर्म काउंट को बढ़ाता है, स्पर्म क्वालिटी को बढ़ाता है। यानी वो लोग जिनको शुक्राणु से संबंधित कोई तरह की समस्या है तो ऐसे लोगों को अंजीर अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए।
अंजीर के अंदर जिंक बहुत अच्छी क्वांटिटी में होता है और आप जानते हैं कि जिंक मेल्स के अंदर टेस्टोस्टेरोन जो उनका मेल सेक्स हार्मोन होता है उसको बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, जिसके कारण अगर आप अंजीर ले रहे हैं तो आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ेगा और जब आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ेगा तो उससे मेल फर्टिलिटी बढ़ेगी और मर्दाना ताकत बढ़ेगी। फ्रेंड्स, इसी के साथ में अंजीर आपके प्रोस्टेट ग्लैंड को भी हेल्दी रखता है। ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है जो मेल्स को प्रोस्टेट कैंसर से भी बचाता है। अब हम समझते हैं इसके खाने को सही तरीका कि मेल्स को मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए अंजीर किस तरह से लेना चाहिए। पुरुषों को अंजीर अगर खाना है तो इसके लिए सबसे अच्छा समय सर्दियों का समय है और सर्दियों के अंदर रात को एक ग्लास दूध के अंदर आप तीन से चार अंजीर है उसको गर्म करें और इसको कुछ समय तक आप बॉईल करें धीरे धीरे धीमी आंच पे और उसके बाद आप इसको ठंडा कर लें। ठंडा होने के बाद आप अंजीर को खा लें और ऊपर से दूध पी लें। ये मर्द पुरुषों के लिए उनकी मर्दाना ताकत को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। और जैसा अभी हमने डिस्कस किया, कोई भी तरह की अगर सेक्सुअल वीकनेस है, स्पर्म काउंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन से रिलेटेड प्रॉब्लम, उन सबको ठीक करने में मदद करेगा। और अगर आप इसको गर्मियों में खाना चाह रहे हैं तो गर्मियों में आप इसको रात में भिगो दें और सुबह आप इसको खा लें और उस पानी को भी पी लें, आपको सेम फायदा गर्मियों में भी देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, ये हो गया पुरुषों के लिए स्पेसिफिकली किस तरह से फायदेमंद है। अब हम बात करते हैं मेल्स फीमेल्स दोनों के लिए। ये वो लोग जो डायबिटिक है, यानी अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है तो आपके लिए भी अंजीर बहुत ज्यादा फायदेमंद है, क्योंकि अंजीर पोटासियम का एक बहुत अच्छा सोर्स है। वहीं एक लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड माना गया है जो आपके डायबिटीज को कंट्रोल करने में मदद करता है और आपका शुगर लेवल है वो कंट्रोल में रहेगा। इसी तरह से अंजीर आपके हार्ट को भी बहुत ज्यादा हेल्दी रखता है। आज के टाइम में हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा बढ़ गई है, तो आपको अंजीर को अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए, क्योंकि स्टडीज कहती है कि अंजीर के अंदर पोटासियम बहुत अच्छी क्वांटिटी में है, वहीं इसके अंदर सोडियम बहुत ही लो क्वांटिटी में पाया जाता है, जिससे आपका हार्ट हेल्दी रहता है, आपकी हार्ट रेट मेंटेन रहती है, आपका ब्लड प्रेशर भी मेंटेन रहता है। और अंजीर के अंदर सोल्यूबल फाइबर होता है पैक्टिन, जो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी मेंटेन करने में मदद करता है। फ्रेंड्स, आज के समय में और कॉमन प्रॉब्लम देखने को मिलती है, काफी लोग ऐसे हैं जिनको बार-बार किडनी स्टोन्स यानी गुर्दे में पथरी बनने लगती है, क्योंकि उनके गुर्दे हैं प्रॉपरली डिटॉक्स नहीं होते, गुर्दे से प्रॉपर आप कह सकते हैं वेस्ट मटेरियल बाहर नहीं निकलते। तो अगर आपको भी किडनी स्टोन होता है, बार-बार गुर्दे की पथरी हो रही है, तो आपको अंजीर अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए। इससे अगर आपको गुर्दे में पथरी बनने की प्रवृत्ति है तो वो ठीक हो जाएगी। अंजीर में आयरन भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में पाया जाता है, इसलिए अगर आपको एनीमिया यानी शरीर में खून की कमी है तो आपको अंजीर अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। एनीमिया को भी दूर करने में मदद करेगा और जब आपके शरीर में एनीमिया नहीं होगा तो आपके शरीर के अंदर के एनर्जी और स्टेमिना आप फील करेंगे। इसी तरह से अंजीर कैल्शियम का भी बहुत अच्छा सोर्स है और अगर कैल्शियम का अच्छा सोर्स है तो आप समझ सकते हैं कि आपकी बोन्स यानी आपकी हड्डियां और जॉइंट्स को ये मजबूत रखेगा और आपको कभी भी बुढ़ापे का एहसास नहीं होगा और हमेशा आप अपने आप में ताकत महसूस करेंगे। फ्रेंड्स, ये आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है। अंजीर आपकी स्किन को ग्लो देता है, आपको एक्ने और पिंपल्स ठीक करने में भी ये मदद करता है।
अंजीर आपकी ओबेसिटी यानी मोटापा को भी कंट्रोल करने में मदद करता है, क्योंकि स्टडीज कहती है कि अंजीर के अंदर फाइबर्स बहुत अच्छी क्वांटिटी में होते हैं, इसमें विटामिन होते हैं, इसमें खनिज होते हैं, जिसके कारण ये आपके मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव करता है और उससे आपका जो बॉडी के अंदर एक्सेस फैट है वो रिड्यूस होने में मदद करता है। फाइबर रिच होने के कारण अंजीर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इंप्रूव करता है। तो वो लोग जिनको इंडाइजेशन रहता है, गैस रहती है, पेट में भारीपन रहता है या कब्ज रहता है, ऐसे लोगों के लिए अंजीर बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि पेट साफ करने में मदद करेगा। और वो लोग जिनको ओबेसिटी या पेट से संबंधित बीमारी है, उनको अंजीर खाने के लिए सबसे अच्छा तरीका यह है कि रात में आप एक गिलास पानी या एक कटोरी के अंदर कम से कम तीन अंजीर को रात भर भिगो दें और जब सुबह आप इन अंजीर को खा लें और उसके बाद उस पानी को पी लें। ये अगर आपको पेट से संबंधित कोई भी तरह की बीमारी है तो आपको अंजीर इसी तरह से खाना चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे अंजीर एंटीऑक्सीडेंट्स का भी बहुत अच्छा रिच सोर्स है। तो एंटीऑक्सीडेंट रिच होने के कारण ये आपकी बॉडी के अंदर जो फ्री रेडिकल्स है उनसे फाइट करता है, फ्री रेडिकल्स को आपकी बॉडी को डैमेज नहीं करने देता और इसी के साथ में आपको कैंसर होने से भी बचाता है, क्योंकि इसमें एक विशेष प्रकार के एंजाइम होते हैं जो कैंसर सेल से फाइट करने में मदद करते हैं, इसलिए अंजीर को एंटी कैंसर फूड भी माना गया। फ्रेंड्स, आज के समय में स्ट्रेस, एंजाइटी, ओवरवर्किंग, इन सब के कारण एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है इंसोम्निया, यानी लोगों को ढंग से नींद नहीं आती है। अंजीर में ट्रिप्टोफैन नाम का एक अमीनो एसिड होता है जो सेरोटोनिन में कन्वर्ट होता है और, और सेरोटोनिन हार्मोन जब आपकी बॉडी में बढ़ता है तो उससे आपको अच्छी नींद आती है। तो अगर आपको ढंग से नींद नहीं आती है तो रात में आप अंजीर को दूध में मिलाकर पी लें, उससे आप देखेंगे कि आपकी दिन भर की थकावट भी दूर हो जाएगी और रात में आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी। अब हम बात करें कि अंजीर कितना खाना चाहिए। अगर एक एडल्ट मेल की बात करें तो वो तीन से चार अंजीर खा सकते हैं। वहीं हम एक एडल्ट फीमेल की बात करें तो वो दो से तीन अंजीर ले सकती हैं, डिपेंडिंग कि उनका डाइजेशन कैसा है। इसी के साथ में कुछ लोगों को सावधानी भी रखने की जरूरत है, कुछ लोगों को अंजीर नहीं भी खाना चाहिए। तो सबसे पहले समझने की बात यह है कि अंजीर की तासीर गर्म होती है, तो गर्म तासीर होने के कारण अगर आप इसको गर्मियों में खा रहे हैं तो सिर्फ रात में पानी के भिगो के और सुबह ही खाएं। सर्दियों में आप इसको दूध में उबाल के भी ले सकते हैं। और इसी तरह से फीमेल्स जिनको की हैवी ब्लीडिंग की प्रॉब्लम है उनको अंजीर खाने से बचना चाहिए, या वो लोग जिनको ब्लड थिनर मेडिसिन यानी अगर आपको खून पतला करने की पहले से कोई दवाइयां चल रही है तो आपको अंजीर नहीं खाना चाहिए। इसी के साथ के अंदर हम देखते हैं कि अंजीर कितना न्यूट्रिशियस है, कितना एनर्जी से भरपूर है और पुरुषों के लिए तो ये वरदान है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा और आप अंजीर के फायदे जरूर उठाएंगे।